गिरिडीह के पर्यटक स्थल खंडोली के समीप स्थित शहर पूरा गांव से बहुत कोई अवगत भी नहीं है। ऐसा लगता है मानो यह गांव धीरे धीरे अपना अस्तित्व खो रहा है, क्योंकि यहाँ के लोग मूलभूत सुविधाओं से वंचित हैं। यहाँ ना ही रोड की उत्तम व्यवस्था है और ना ही पीने का स्वच्छ पानी मिलता है। यहाँ तक कि किसी के पास ढलाई मकान भी नहीं है। पढ़ने के लिए पर्याप्त स्कूल भी नहीं है, जिससे बच्चों का भविष्य अधर में लटका हुआ है। हमारे संवाददाता नवीन कुमार ने जब इस गांव की जीरो ग्राउंड रिपोर्टिंग की, तब कई महिलाएं एवं पुरुष अपनी स्थिति और समस्याएं दिखाते मिले। बता दें कि इस शहर को इस गांव से जोड़ने वाली एक मात्र सड़क इतनी जर्जर हो चुकी है कि कभी भी बड़ी दुर्घटना घट सकती है। यहाँ एक छोटे से तालाब में ही महिलाएं कपड़े धोती हैं और मवेशी पानी भी पीते हैं। ऐसे में गंभीर बीमारी होने का डर हमेशा ही बना रहता है। ग्रामीणों का कहना है कि अब तक उनसे कोई भी विधायक या मंत्री मिलने नहीं आए और न ही उन्हें अबुआ आवास योजना या प्रधानमंत्री आवास योजना दिया गया है। बता दें कि यहाँ पीने योग्य पानी भी पर्याप्त मात्रा में ग्रामीणों को नहीं मिलता है, जिससे ग्रामीणों को काफी दूर पानी पैदल चलकर लाना पड़ता है, जिससे ग्रामीणों को काफी परेशानी भी होती है। हालांकि नल जल परियोजना के तहत यहाँ पानी टंकी लगाया गया है, लेकिन ग्रामीणों के द्वारा पता चला कि उसमें मोटर खोलकर ले जाया गया था, जिसका विरोध करने के बाद उन्होंने मोटर लाकर फिर से लगाया, लेकिन ग्रामीणों को अब तक उससे कोई फायदा नहीं पहुंचा है। गांडे विधायक कल्पना मुर्मू सोरेन के प्रति ग्रामीणों में उत्साह भी देखा गया है। ग्रामीण उनसे मिलने के लिए इच्छा भी जताए तथा उन्हें अपनी समस्याओं से अवगत कराने की इच्छा भी जताई। एक वृद्ध महिला ने कहा कि कल्पना सोरेन सेवा मिलना चाहती हैं और वह अपना वोट उन्हें ही देंगी। उन्हें उनके साथ पूरा गांव कल्पना सोरेन के समर्थन में खड़े दिखे। शेखपुरा की कहानी आइए जानते हैं उन्हीं की जुबानी।
नमस्कार जोहार, मैं नवीन कुमार और अभी आप देख रहे हैं स्टार सिटी 24 Jharkhand Bihar. हालांकि मैं अभी गिरिडीह जिले के अंतर्गत एक ऐसा जगह पे अभी हम मौजूद हैं जो कि शहर से कहीं ना कहीं थोड़ा हटके है। लगभग आप लोग नाम तो सुने ही होंगे खंडोली पार्क, जो कि काफी लोग घूमने के लिए आते हैं। लेकिन जो खंडोली जाता है, खंडोली जाता है, खंडोली पर्यटन स्थल जाता है। और ये जो रोड इधर जाता है ये एक शहरपुरा जाता है, जो कि यहाँ पे साफ साफ स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है शहरपुरा 1.56 560 किलोमीटर, मतलब 1.560 किलोमीटर है ना। ये कुल इतना दूरी के अंदर अभी हम उसी बस्ती में पहुंचेंगे जहां पर काफी सारा समस्या उत्पन्न है। हालांकि यहाँ पे कुछ ग्रामीण हैं, उनसे हम जानते हैं क्या कुछ कहेंगे। थोड़ा सामने आ जाओ। क्या नाम हुआ?
गोविंद सोरेन।
थोड़ा जोर से बोलिए। क्या नाम हुआ?
गोविंद सोरेन।
अच्छा, यहाँ पे क्या क्या समस्या है आप लोगों को?
समस्या खड़ी रोड का समस्या दिक्कत हो।
रोड का दिक्कत।
रोड का हाँ।
यहाँ पे आ, पानी का भी बोलता बोला जा रहा है कि पानी यहाँ पे लोग डैम का पीते हैं या तो आ, तालाब से पानी लाते हैं।
हाँ मैंने हाँ हाँ मैंने वो मैंने थे तो लगाया था टंकी तो टंकी चारों खराब हो गया।
अच्छा, खराब हो गया।
खराब हो गया।
टंकी लगाया था लेकिन वो भी खराब हो गया।
खराब हो गया।
अच्छा, तो आप लोग नहाने के लिए या तो कपड़ा धोने के लिए इसी जगह पे आते हैं?
इसी जगह पे और फिर अगला उधर मैंने बहता है तो नहीं ये टेम्पा वाला।
अच्छा, पेम्पला बहता।
बड़ा बना हुआ है छोटा सा।
हम्म।
उसी में।
क्या नाम हुआ आपका?
गोविंद सोरेन।
गोविंद सोरेन। अच्छा, आप लोग को अगुआ आवास का क्या लाभ मिला या नहीं मिला?
मिला मिला।
अच्छा, मिला है, तो घर उर बन गया? अच्छा, तो देख सकते हैं कहीं ना कहीं यहाँ पे आप साफ साफ स्पष्ट रूप से आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ महिलाएं हैं जो यहाँ पे कपड़ा धोती है और यहीं पे स्नान करती है। साफ साफ आप वीडियो में देख सकते हैं किस प्रकार से यहाँ पे आ, कपड़ा धो रही है और किस प्रकार से यहाँ पे गाय भी आते हैं तो यहीं पे पानी पीता है। इसी जगह पे आ, लोग यहाँ पे कपड़ा को धोते हैं। आप लोग को पानी का यहाँ पे दिक्कत है? बहुत दिक्कत है। तो देख सकते हैं साफ साफ बता रही है कि यहाँ पे कहीं ना कहीं पानी का दिक्कत है। और चलिए आज हम गांव का दौरा करेंगे और देखेंगे कहाँ कहाँ पर क्या क्या चीज का स्थिति दयनीय स्थिति बना हुआ है।
तो है
ये और कुछ कहना चाह रहे हैं, चलिए हम जानते हैं क्या कुछ कहेंगे। क्या कहना है आपका?
कहना है रोड बनना है मैंने बच्चा उच्चा आने का दिक्कत होता है स्कूल जाने का आने का बस।
अच्छा, स्कूल आने जाने में काफी दिक्कत होता है।
दिक्कत होता है हाँ वही।
अच्छा, आप लोग के यहाँ आ, आप लोग के विधायक अभी कल्पना सोरेन है गांडे विधानसभा का, आप लोग क्या कभी आप लोग से यहाँ पे मिलने के लिए आई है?
ठीक है वही तो है। नहीं है अभी तक नहीं है।
अच्छा, अभी तक नहीं। आप लोग क्या मांग करते हैं?
नहीं मांग करते हैं वही रोड सिर्फ़ रोड है।
आप लोग रोड, आप लोग मिलना चाहते हैं क्या उनसे?
चाहते हैं मिलना आएगा तो मिल लेंगे और मैंने बुलाएँगे तो आएगा नहीं आएगा वो अपना क्या दिमाग में रखा है सर पूरा गाँव में रोड देगा नहीं देगा तो वही।
अच्छा अच्छा अच्छा, वही जाने है ना।
हम्म।
तो हालांकि देख सकते हैं साफ साफ ये कर रहे हैं कि हम आना आने के लिए तो बोलते हैं, लेकिन क्या पता उसका मन में क्या होगा नहीं होगा। हालांकि ये बोल रहे हैं। हालांकि चलिए अब चलते हैं और आज गांव का दौरा करेंगे और क्या क्या चीजों का दयनीय स्थिति बना हुआ है, चलिए हम विस्तार से दिखाते हैं। चलते रहिए, इसको भी पब्लिक का भी लेगा।
जैसे साफ साफ आप तस्वीर में देख सकते हैं, जैसे जैसे हम मेरा आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे रास्ता का दयनीय स्थिति देखने को मिल रहा है। आप साफ साफ देख सकते हैं ये जो रास्ता है ये कहीं ना कहीं आपको दिख रहा होगा, ये रास्ता में कहीं ना कहीं ये, ये जो रास्ता बनाया है कहीं ना कहीं ठेकेदार इसमें गड़बड़ किया है, क्योंकि आप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं ये रोड का जो ढलाई किया हुआ है एकदम ऐसे उखड़ गया जैसे इसमें पत्थर मोरम वगैरह दिया जाता है, लेकिन वो भी नहीं दिया गया। आप साफ साफ तस्वीर में स्पष्ट रूप से देख सकते हैं यहाँ पे जिस प्रकार से ये हमको लग रहा है कि इसमें सिर्फ लाया और ये शिप जो होता है उसको डाल दिया है, देख सकते हैं आप साफ साफ देख सकते हैं। तो कहीं ना कहीं इसमें मोरम देने का काम था ताकि ये रोड का और भी ज्यादा जो स्थिति है वो ज्यादा दिन तक रहता। चलिए और आगे बढ़ते हैं और, और आगे क्या क्या समस्या है तमाम चीजों को विस्तार से दिखाते हैं। जैसे साफ साफ तस्वीरों में देख सकते हैं कि अभी हम उसी जगह पे मौजूद हैं शहरपुरा गांव में। शहरपुरा गांव अब हम घुस चुके हैं और आप देख सकते हैं स्पष्ट रूप से ये जो रास्ता है ये एक मोड़ है, जो कि ये रास्ता तो रास्ता का तो दयनीय स्थिति बना हुआ है, लेकिन आप साफ साफ तस्वीर में थोड़ा दिखाइएगा, साफ साफ तस्वीर में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ये रास्ता है ये किस प्रकार से यहाँ पे खोल बन गया है। अगर कोई भी वाहन डायरेक्ट अगर यदि आए और ना देखे तो यहाँ पे कोई भी वाहन का कभी भी पलट सकता है। आप साफ साफ थोड़ा आगे आइएगा, थोड़ा आगे आइए, आप साफ साफ देख सकते हैं इस जगह पे जो खोल बना हुआ है, अगर कोई व्यक्ति या कोई वाहन डायरेक्ट उधर से इधर दिखाइए, इधर दिखाइए, डायरेक्ट अगर उधर से डायरेक्ट गाड़ी आएगा और डायरेक्ट इस जगह पे जाएगा तो डायरेक्ट ये यहाँ पे घुस सकता है, क्योंकि काफी दयनीय स्थिति बना हुआ बना हुआ है इस जगह पे। और आप साफ साफ तस्वीर में आप देख सकते हैं किस प्रकार से वहां पे खोल बना हुआ है, आप देख लीजिए साफ साफ तस्वीरों में दिख रहा है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि कोई भी अगर अचानक आएंगे तो कहीं ना कहीं गिर करके पैर हाथ तोड़वा लेंगे। आप साफ साफ तस्वीरों में देख सकते हैं अभी हम शहरपुरा गांव में ही मौजूद हैं और यहाँ पर तमाम जो महिलाएं हैं वो काम करने के लिए घर से जा रही है, लेकिन अब जानेंगे क्या कुछ इनके घर तक पहुंचा है सरकारी फंड। आ, क्या आप लोग को तो नहीं मिल लो अगुआ आवास घर तक?
नहीं मिलल नहीं मिल
तो ये शायद नहीं बोल पाती है, इसलिए चलिए हम यहाँ पे कुछ दूसरा महिला है उनसे हम जानते हैं क्या कुछ कहेगी। क्या नाम होलो, की नाम होलो?
पिंकी देवी।
अच्छा, तो यहाँ तो नहीं है कौन चीज अगुआ आवास मिल लो?
ना मिलल हो से कहो मिलतो।
तक के बोलो मिलतो अभी तक ना मिलल हो?
ना।
तो सोनी के कत्ते कत्ते तोर उमरिया कत्ते होलो?
के जाना उतना।
पेंशन उनसन पैसा आवो कि ना?
हाँ मिले।
पेंशन मिलो है ना?
हाँ।
अच्छा, तो अगुआ आवास ई सब के कुछ लाभ ना मिलल हो? घर ढलाई घर ना मिलल हो?
अभी नहीं मिलल हो।
ढलाई घर ना मिलल हो ने?
ना।
पानी पिए के सुविधा हो ही ने?
सुविधा है पनी स्कूल पे पकड़।
अच्छा, एगो चापाकल हो ने? अच्छा, पढ़े लिखे का स्कूल तस्कूल सब चीज है ठीक?
वो है सरकारी में पढ़े हो।
अच्छा, सरकारी।
गरीब आदमी कहाँ से प्राइवेट में पढ़ा न पर भी।
अच्छा,
कारण तो है कना
की मामा कने जाही?
मरोड़ में। बोले चेक को ᱧᱟᱢ दा से बांग?
हमरा की मिलते वो पेंशन मिले।
पेंशन मिलो, ढलाई घर मिलो? ढलाई घर, ढलाई घर ना हो तब मुखिया इस सब के ना बोले ढलाई घर दे।
ना। हमरा ये देख घर दुआर दस साल हो सब कहा मिलल।
अच्छा, घर सब धसल हो। अच्छा, तो तोनिक मतलब यहाँ के तोरा पता हो के को से विधायक? कल्पना सोरेन के जाना ही के के कल्पना सोरेन?
हम्म। इसको उड़ीसा के।
हाँ, तो यहाँ के विधायक बनल हो गांडे विधानसभा के।
हम्म।
ओकरा तो की कहल खोजबी?
चल जे जे घाटी है से ऐसे
पूरा कर तो जे जे घटियो से ने घर तो नहीं ना मिललो ढलाई घर। अच्छा, पेंशन उंशन मिलो है ने?
पेंशन
आप आप तो तो जाना है गांडे विधानसभा विधायक कौन है? क्यों जाना है?
कल्पना सोरेन।
अच्छा, कभी आलो यहाँ मिले ले?
ना यार बाबू।
ना यार, यहाँ ना यार।
अच्छा, तो तोनी की मांग कर रहे हैं कल्पना सोरेन यहाँ के विधायक को तोनी की मांग कर रहे हैं?
की मांग करबे बाबू हे घर दुआर हमनी के ना हो हेटा
की मांग करबो जे ना हो सेटा मांगबो।
अच्छा, की बोले दादी, की बोले?
बोलो घर दुआर ना हो ओहे सब मांगे।
हाँ।
अच्छा, घर द्वार ना हो से मांगा है, सब धस गलो नहीं। तो आप साफ साफ तस्वीरों में देख सकते हैं, ये बोल रही है कि हमारा घर धस चुका है और हम लोग ज्यादा कुछ नहीं घर मांगते हैं। और जो यहाँ के जो रास्ता है, रास्ता भी ख-, बड़ी खराब हो ना,
हाँ हाँ, रास्ता भी रास्ता भी झूला ना हो।
रास्ता तो बहुत
रास्ता पूरा खराब हो।
हाँ।
अच्छा मैंने काल के होते किया होते तो नहीं देखिए सगरो खराब गड्ढा हो गलो।
अच्छा, हम्म, हम्म, गढ़ा हो गलो रतिया में कोई भी है तो गिर जीतो।
गिर जेते।
हाँ, तो
आगे से भी पुला भी धस गया।
ये पुलो धस गलो। तो आप देख सकते हैं साफ साफ तस्वीरों में बता रही है कि यहाँ पे जो आ, दयनीय स्थिति काफी बना हुआ है रोड का, और यहाँ पे काफी महिलाएं हैं जो यहाँ पे किन्हीं को अभी तक ढलाई का मकान नहीं मिला है। ऐसे में कहीं ना कहीं आ, कौन सी गाली दादी
सबके नहीं सबके भी ना मिलल हो।
सबके नाम मिला लो। अच्छा, तो आप देख सकते हैं साफ साफ तस्वीरों में बता रही है कि सबको अभी तक नहीं मिला है। ऐसे में सवाल उठता है कि कब तक सबके घर तक आवास पहुंचेगा।
आधा आदमी के
चलिए और भी चलते हैं आगे और जानते हैं क्या कुछ स्थिति यहाँ सरपुरा गांव की है। है जो कुछ कहना चाह रही है, चलिए हम जानते हैं क्या कुछ है। ये नाम हुआ आपका?
सुनीता है।
अच्छा, क्या क्या दिक्कत है आपको?
क्या था
सामने
कॉलोनी का पैसा कहाँ अभी नहीं मिला है।
बोला
कॉलोनी का पैसा?
नहीं मिला है।
अच्छा, तो आप लोग क्या मांग करते हैं?
मांग करते हैं वो पैसा रोक गया है इसको।
वही मांग करते हैं वही पैसा किसे रोका है?
अच्छा, कौन सी कॉलोनी? अगुआ आवास था कि प्रधानमंत्री वाला आवास था?
हाँ हाँ अगुआ अगुआ आवास गिर गया था।
अगुआ आवास वाला। कितना पैसा अभी तक आया है?
अभी तीस हजार।
तो आप लोग पता किए कहीं पे भी?
कहीं नहीं, मुखिया जी के तो नाम बुलाए थे, कुछ नहीं।
अच्छा, मुखिया जी कुछ नहीं बोला,
हाँ, पता करेंगे पता करेंगे।
खाली वही बोला है,
हाँ, हेलो। कल हम बता देंगे, आज नहीं, कल कल।
कल कल सिर्फ बोल रहे हैं। अच्छा, खाली कल कल कर रहे हैं।
खाली कल कल।
आप आप लोग जानते हैं यहाँ के विधायक कौन है?
कल्पना सोरेन को जानते हैं आप?
हाँ कल्पना सोरेन जान।
कौन है वो? हेमंत सोरेन को जानते हैं?
हेमंत सोरेन का परिवार हेमंत सोरेन
हेमंत सोरेन का परिवार।
हेमंत सोरेन का परिवार है। क्या कभी यहाँ पे मिलने के लिए आई है?
नहीं।
नहीं नहीं आए।
अच्छा, नहीं आई है। तो आप लोगों का क्या क्या यहाँ पे, जैसे रास्ता का काफी दिक्कत है?
हाँ वो तो तकलीफ़ तो है रास्ता का।
रास्ता की तो दिक्कत है ये आप लोग रास्ते से नहीं आई।
हाँ हाँ।
अब तो देख रहे हैं कितना गड्ढा हो की हो।
हाँ हाँ।
तो वही सब
पूरा रास्ता खराब है नहीं?
पूरा रास्ता और नदी है नदी पुल नहीं है।
यहाँ तक हाँ पूरा
नदी तक ले पूरा खराब है।
हाँ।
खराब है।
तो आप लोग कभी मांग नहीं करते कि रास्ता दीजिए
मांगते हैं तो कहाँ हम्म।
आप कितना मांगते हैं?
अच्छा, मतलब कोई सुनता ही नहीं है।
नहीं सुनता।
तो आप देख सकते हैं साफ साफ यहाँ पे कहीं ना कहीं जनप्रतिनिधि का लापरवाही है, क्योंकि जिस प्रकार से यहाँ पे महिलाएं बता रही है कहीं ना कहीं काफी दिनों से यहाँ पे रास्ता जर्जर है। फिलहाल ये भी सवाल उठता है कि इनका मकान मिल, मिल चुका है अगुआ आवास, लेकिन अभी तक तीस हजार रुपया निकासी हुआ है, लेकिन अब इसका पैसा कहाँ पे फंसा हुआ है ये पता नहीं चल रहा है। हालांकि ये जब जनप्रतिनिधि को मांग रहे हैं तो ये जनप्रतिनिधि बोलते हैं आज कल बताएंगे, परसों बताएंगे, इस तरह से इसका टाल मटोल किया जा रहा है। लेकिन अब देखना होगा कि इनका भी कब इनका क्या कुछ सुनाई होता है।
ज़मीन भर उठा लिया ज़मीन तक ले उठा लिया है।
जमीन तक ले उठा लिया ना।
आप तो वहाँ ऊपर होती ना तब पैसा मिल।
अच्छा, हाँ हाँ। तो चलिए और जान जाते हैं आगे, धीरे धीरे गांव की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं। एक दादी माँ है जो कि ये हम जा रहे थे तो ये बोली कि हमको कुछ बोलना है। चलिए जानते हैं क्या कुछ कहेगी। बोल की बोले खोजली।
बोले खोजे ये की हम भी कल्पना सोरेन का हम एक बहन हो गई फिर लती हो गई एक एक टेटल हमनी के हो माने वो मुर्मू के ने हम भी मुर्मू के।
अच्छा, हाँ हाँ, अच्छा
तो वही चाहते हैं बस एक बार मिलने के लिए आएगा तो अच्छा बात।
अच्छा, आप लोग मिलना चाहते हैं, अपना भाषा में वो बोल दीजिए।
ला बाबू आम दो अच्छा मिद धाव सरपुर आतो हिजुग में आले ठेज मिलग लगी बोले ᱧᱟᱯᱟᱢᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱚᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱮᱭᱟ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ।
नेल में।
हो गया। हाँ, तो आप साफ साफ तस्वीरों में देख सकते हैं यहाँ पे दादी माँ का मेरे तरफ से एक रिक्वेस्ट होगा कल्पना, अ, सोरेन मुर्मू, मुर्मू सोरेन मैम से कि एक बार आप जरूर सहरपुरा गांव आएं और यहाँ पे जो लोग हैं उनसे आप मिले, क्योंकि आप तमाम देख सकते हैं जो बच्चे हैं, जो यहाँ पे सभी लोग बैठा हुआ है, सभी कोई का मांग है कि एक बार कल्पना सोरेन सहरपुरा गांव आए और हम लोग से मिले, क्योंकि साफ साफ तस्वीरों में आप देख सकते हैं दादी माँ बोली कि हमको मिलना है।
हाँ हाँ।
आप लोग क्या उम्मीद करते हैं कल्पना सोरेन आएगा?
हाँ चाहते हाँ हाँ हाँ।
उम्मीद करते हैं आएगा?
आएगा।
आएगा नहीं? तो देख सकते हैं इन सभी को आशा है कि आज नहीं तो कल आएगा, लेकिन अब देखना यह होगा कि आखिर कल्पना मुर्मू सोरेन कब सहरपुरा गांव पहुंचती है।
चलिए और चलते हैं और यहाँ की जो स्थिति है उसको हम दिखाते हैं। तो यहाँ पे सहरपुरा गांव में हम मौजूद थे और साफ साफ जो स्थिति था वो स्थिति को हम देख लिए और यहाँ पे जो भी खबर है वो आप साफ साफ तस्वीर में आप भी देख लिए होंगे। लेकिन यहाँ कुछ ग्रामीणों का कहना है कि यहाँ का रोड और कुछ ऐसे लोग हैं जहाँ पे अगुआ आवास का लाभ नहीं मिला है, वैसे जगह पे अगुआ आवास मिलना चाहिए। और वहीं दूसरा चीज और एक बोला जा रहा है कि कहीं ना कहीं कल्पना सोरेन जब से यहाँ के गांडे विधानसभा की विधायिका बनी है तब से लोग, सहरपुरा के लोग अपने आप में कहीं ना कहीं गोतियारी ठहरा रहे हैं। कोई बोल रहे हैं हम भी मुर्मू हैं, वो भी मुर्मू है और हम लोग मिलना चाहते हैं।
देगा वो।
हाँ?
आने का समय टाइम तो जरूर देगा।
हाँ।
आई टाइम ई तारीख में हम लोग पहुँचेंगे।
तो आप लोग मतलब पूरा मिलना चाहते हैं कल्पना सोरेन से, नहीं?
नहीं मिलने के ना शौक नहीं है।
अच्छा, नहीं अच्छा है। तो आप लोग आएगी तो उसके लिए क्या क्या तैयारी कीजिएगा यहाँ?
क्या तैयार एक जगह हम लोग गाड़ी हाँ।
कुछ तैयारी कीजिएगा कि नहीं?
नहीं, हम लोग गाछ पर उसको बैठाएगा।
अच्छा।
यहाँ पर कुर्सी ला के तो वही पर हम लोग मिलेंगे।
हाँ।
हम लोग का है ये ना, खाली हम लोग देखने के शौक है।
अच्छा। मतलब देखना बहुत शौक है कल्पना सोरेन मुर्मू को, नहीं?
बहुत शौक। बोले आप हम लोग जाति में इतना बोले हो गया, एक ठो हो गया राष्ट्रपति भी हम लोग जाति हो।
जी। तब सही है।
हाँ, अरे वो मुख्यमंत्री भी हम लोग जाति हो।
अच्छा, तोहनी के एक चीज यार पता चल लो कि ना?
कौन?
चंपई सोरेन के जाना है?
नहीं।
चंपई सोरेन के ना जाना है?
जाने है कुछ कुछ, लेकिन तुम भी बताओ।
अच्छा, तो चंपई सोरेन अब बीजेपी में चल गेलो तो कैसे की होते है?
हम्म। तो वो है तो है, लेकिन बड़ा आदमी तो ज्यादा खराब करे हो।
हाँ।
हाँ, लोग हम लोग वो सोचते ले अपना जाति से हम पर जाति नहीं जाएंगे। तब कैसे वो भगत गया?
सही है। सही बात।
आठ बजा कौन दिना आठ बजा भसान करे तो से रोज देख ले।
देख ले ली ने?
हाँ, मोबाइल में।
अच्छा, मोबाइल में देखली। त अबरी भोटा ककरा मारबी? कल्पना सोरेन के ने चंपई दा के ने ककरा मारबी?
हमनी मारबे तो अपनी अपन अथी के मारबे। चंपई सोरेन वो बीजेपी में गेले तो कहीं देबे ओकरा।
अच्छा। सही बात।
अपन जातिया जे करते, चाहे हमनी के उगाइते चाहे डुबाइते, अपना जातिया।
हम्म। लेकिन अपने जतिया के देबै। अच्छा, ठीक हो, हम कहबो।
शिबू सोरेन हो ने, शिबू सोरेन जब से हम लोग निकला बैठला तकर बाद से हम लोग कुछ साहस हो गया।
हम्म। अच्छा।
और अभी फिर इस छोड़ करके दूसरा जगह से हम लोग चल जाएंगे क्या।
सही बात। हम आपका बात को पहुंचाएंगे कल्पना सोरेन तक, ठीक है? वो आप लोग से मिलने।
भाई आपको दा, दादी जी बड़ा शौक है अपने देखने चाहते,
ठीक ठीक, हम बोलेंगे आपको देखने के लिए बुला रही है, ठीक है?
लेकिन दादी जी तो कुछ नहीं जुगाड़ करके नहीं रखेगा, लेकिन ओकरे जुगाड़ करके तो दादी जी के पहुंचा दी।
अच्छा ठीक है, आप लोग पहुंचा देंगे, यहीं लेते आएगा।
तो दादाजी नहीं है तो तब कहाँ से हम जुगाड़ करेंगे?
हाँ हाँ, सही बात।
दादाजी नहीं है दादाजी ठीक बोल।
हाँ हाँ, नहीं ठीक ठीक, हम बोल देंगे। आप ये, ये वीडियो कल्पना सोरेन मैडम भी देखेगी, ठीक है?
हाँ देखेंगे तो कि आपका बोला दादी हो गया।
ठीक ठीक ठीक।
वो तो हमारा नाती उम्र का है।
हम्म हम्म। ठीक है हाँ।
हाँ तो बेटी उम्र का होगा वही हम।
ठीक ठीक। में देख सकते हैं यहाँ पे नल जल योजना के तहत में जो हर घर तक नल पहुँचाने की जो बात कही थी वो सब घर तक नल तो पहुँच गया, लेकिन अभी तक पानी नहीं पहुँचा है। अब साफ साफ तस्वीरों में आप देख सकते हैं, थोड़ा दिखाइए, ये जो पानी जो टंकी लगाया गया है सिर्फ ये एक सौ का घर बना हुआ है, क्योंकि आप साफ साफ देखिए ये जो टंकी जो है ये दिखाने के लिए है कि यहाँ पे पब्लिक लोगों को नल जल योजना का लाभ मिल रहा है, पानी मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे कुछ एक महिला है, उनसे हम जानेंगे क्या कुछ कहेगी। अभी हम देख रहे थे कि आपकी जो बेटी थी वो पानी अभी उधर से अ, माथा पे लेकर के आ रही थी, कितना दूर से पानी ला रही थी?
लाते हैं चापाकल से, क्या करेंगे हम लोग को दुआर में तो बैठा दिया है, लेकिन पानी तो नहीं चलता।
अच्छा, पानी नहीं चलता है। तो ये ये क्या है, इसमें पानी नहीं आता है?
पानी दो दिन के लिए दिया है और फिर बंद हो गया, से सब उठा के ले गया था, फिर बैठा दिया कि नहीं उन लोग हम लोग को पता नहीं है।
अच्छा, मोटर वोटर ले गया था?
हाँ, पहले ले गया था खोल खाल के सब।
यहाँ खोल खाल किया।
अच्छा, तो कहीं ना कहीं ये साफ साफ तस्वीरों में पता चल रहा है कि आप देख सकते हैं यहाँ पे भी खोल खाल किया गया था और यहाँ पे ये भी ग्रामीणों के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पे पता चला कि यहाँ पे जो ये पानी टंकी है इसमें कहीं ना कहीं मोटर को खोल करके ले गया था, जिसके बाद स्थानीय लोगों ने थोड़ा विरोध किया, जिसके बाद यहाँ पे फिर ला करके टंकी का मोटर जो था उसको लगा दिया गया। लेकिन अब देखना ये भी है कि पानी अभी तक किसी ग्रामीण के घर तक नहीं पहुंचा है। ऐसे में सवाल काफी गंभीर गंभीर सवाल उठ रही है कि अगर इस टंकी को लगाना ही था सो के लिए तो इस जगह पे क्यों लगाया गया, और लगाया गया तो पानी अभी तक ग्रामीणों के तक क्यों नहीं पहुंचा। ऐसे में कहीं ना कहीं बहुत बड़ा सवाल उठता है नल जल योजना वाले पे, पीएचडी विभाग पे कहीं ना कहीं बड़ा सवाल है। अब देखना ये होगा कि आखिर कब तक यहाँ के स्थानीय लोग, स्थानीय जो लोग हैं उनको कब तक ये पानी का प्रॉफिट या पानी का लाभ ले सकते हैं। गिरिडीह से नवीन कुमार की खास रिपोर्ट। जय हिंद।